नमस्कार, मैं प्रिया और स्वागत है आपका Krishi Jagran में। चलिए डालते हैं नजर अंतर्राष्ट्रीय कृषि की विशेष खबरों पर। जून की शुरुआत में रोपण के अंत के बाद 2022 कैलिफोर्निया चावल की फसल के लिए लगाया गया क्षेत्र हाल के दिनों में थोड़ा बेहतर दिख रहा है। कैलिफोर्निया चावल आयोग ने एक बयान में कहा, मई के अंत में किए गए एक सर्वेक्षण से पता चलता है कि इस साल सैक्रामेंटो घाटी में लगभग 25 लाख एकड़ चावल लगाया जाएगा। बेहतर अनुमान के बावजूद सीआरसी स्वीकार करता है कि ये आंकड़ा एक सामान्य वर्ष में लगाए गए चावल के रकबे का लगभग आधा है। यूएई के अबू धाबी के तेल समृद्ध अमीरात ने 2022 में औसतन 3 मिलियन बैरल प्रतिदिन पंप करने का अनुमान लगाया है, क्योंकि ओपेक प्लस के सदस्य 2020 में शुरू किए गए कच्चे तेल के उत्पादन पर नियंत्रण लगाना जारी रखते हैं। आपको बता दें, ओपेक प्लस के मंत्री जुलाई उत्पादन कोटा निर्धारित करने के लिए 2 जून को मिलने वाले हैं। साथ ही रिपोर्ट्स के अनुसार 2022 में आर्थिक विकास में तेजी आएगी, जिसका मुख्य कारण तेल उत्पादन में वृद्धि और तेल की ऊंची कीमतें हैं। सर्वेक्षण के अनुसार इस साल चीन में सोयाबीन की मांग साल दर साल 6% घटकर लगभग 90 मिलियन टन होने की उम्मीद है, क्योंकि चल रहे कोविड से संबंधित प्रतिबंध और लगातार नकारात्मक क्रश मार्जिन जारी है। साथ ही वहीं आंकड़ों के अनुसार चीन ने जनवरी से मई के दौरान 28.33 मिलियन टन सोयाबीन खरीदा, जो साल दर साल 1% कम है। साथ ही जून से दिसंबर की अवधि के लिए आयात सालाना 8% गिरकर बासठ मिलियन टन होने की उम्मीद है। यूरोपियन संघ ने समुद्र के द्वारा रूसी तेल आयात पर प्रतिबंध लगाने पर सहमति व्यक्त की है, जो कि दो तिहाई से अधिक रूसी कच्चे तेल की डिलीवरी के लिए है। एक कदम में वैश्विक ऊर्जा प्रवाह को फिर से आकार देने और कीमतों को दबाव में जोड़ने की उम्मीद है, क्योंकि खरीदार वैकल्पिक आपूर्ति चाहते हैं। साथ ही 1 जून से 0.1% गैस ऑयल और अल्ट्रा लो सल्फर डीजल बाजारों में उत्तर पश्चिमी यूरोप और भूमध्य सागरीय आकलन गैर रूसी मूल सामग्री को प्रतिबिंबित करेंगी। कच्चे तेल की बढ़ती कीमतों ने भारत को गैसोलीन में 20% इथेनॉल मेलजोल प्राप्त करने का एक महत्वाकांक्षी लक्ष्य निर्धारित करने के लिए प्रेरित किया है। एक कदम विश्लेषकों ने कहा कि तेल आयात बिल में कटौती करने में मदद मिल सकती है। हालांकि व्यवहार्य कीमतों पर जैव ईंधन की भरपूर उपलब्धता सुनिश्चित करना एक महत्वपूर्ण चुनौती होगी। आज के लिए बस इतना ही। आगे की अधिक जानकारी के लिए बने रहिए हमारे यानी Krishi Jagran के साथ। धन्यवाद।